दोस्तो नमस्कार एक बार फिर से एक और नई वीडियो में आपको स्वागत है जिया दोस्तो आप सभी को तो पता ही हुगा कि मैं रिलोश रिलेटिव नई नई ख़बरे आप सभी के लिए लेकर आते रहता हूँ तो ठीक उसी तरह आज बंदे भारत से जूरी एक नई ख़बरे आप सभी के लिए लेकर आया हूँ तो इसलिए अगर चैनल में नई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर लेता कि ऐसे जानकर आपको आगे भी मिलती रहे तो चलिए दुस्तो वीडियो को सुरू करते हैं और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है बिहार के राजदनी पतना से पच्छिम मंगल के हाउड़ा के बीच चलने वाले एक नई बंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेन के बारे में जो कि बिहार के लिए दुसरे बंदे भारत ट्रेन होगी साथ ही लोगों का जो इंतिजार था कि बिहार के राजदनी पतना से पच्छिम मंगल के हाउड़ा के बीच एक नई बंदे भारत ट्रेन चलाई जाए उनका इंतिजार भी अब बहुत जल्दी खतम होने वाले है क्योंकि रेलोए बोर्ड ने अगले 24 तरीकी यानि की 24 सितेंबर को बंदे भारत ट्रेन चलाने का मंजूरी दे दी है रेलोए बोर्ड से जानकरी के अनुसार 24 सितेंबर को दो पहर करीब सारे बरोबजे पतना जंक्सन से बंदे भारत ट्रेन को हरी जैन्डी दिखा कर हाउड़ा के लिए रवाना की जाएगी लेकिन रेलोबोट के अधिकारी ने बताया के बुद्बर साम तक इस ट्रेन का किराया और समय सुची तैकर दी जाएगी आपको बता दे कि पतना से हाउडा के बिचके दूरी 530 कि-लिमिटर है और ट्रैलर्ण के दौरण ये ट्रेन अपना जारने छे गंत तीश मीट में ही पूरी कर ली थी पटना से होडा के भी चलने वाले बंदे भरत ट्रेन का ट्राइलान पिछले महिने में यानि के अगरत महिने में ही पूरी कर लिया गया था मगर इस ट्रेन का संचालान की कोई तारी खुशना नहीं हुई थी और यात्रियों को बहुत दिनों से इस ट्रेन का खुलने का इंतिजार था लेकिन फिलाल जो का बड़ा भी सामने निकल के आ रही है कि पतना से होडा की भी चलने वाले बंदे भरत ट्रेन अगले 24 तरीक एने की 24 सितेम्बर को खुलने का पूरी समबना है और फिलाल जो की य ट्रेन का टांग भी सामने नहीं आया है लेकिन अगले दोस्तोष की बंदे भरत ट्रेन का टांग जैसी डोई पोडसे निकले की तो सबसे पहले में आप लोगों के लिए वीडियो जरूर ले के आओँ गाओंगा तो आज कि वीडियो आप लोगों के किसे लगी comment में जरूर बताएगा और हम मिलते हैं किसी और एक नई वीडियो में किसी और एक नई टोपिक के साथ तब तक लिए दोस्तों नमस्कार